जय श्री राम। मंगल ग्रह का राशि परिवर्तन 17 मई 2022 को होगा। 45 से 50 दिन का लगभग समय काल मंगल एक राशि के अंदर गुजार देते हैं, जिसका सभी अन्य ग्रहों पर बहुत प्रभाव पड़ता है, क्योंकि शास्त्र के अनुसार तीन ग्रह बाह्य ग्रह कहलाते हैं, यानी मंगल, शनि और बृहस्पति। इनके परिवर्तन का प्रभाव व्यक्ति पर अन्य ग्रहों की अपेक्षा ज़्यादा देखा जाता है। मंगल काल पुरुष का लग्नेश है। मंगल एनर्जी और साहस देने का कारक ग्रह माना जाता है। कहा जाता है कि मंगल वो ग्रह है, अगर कुंडली में मंगल अच्छी अवस्था में नहीं है तो ऐसा व्यक्ति जीवन में अपने बल पर कभी कोई काम नहीं कर सकता। यदि आपको अपने बल पर कोई युद्ध जीतना है, कोई कार्य करना है, कोई प्रतियोगिता जीतनी है, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है साहस, और साहस सिर्फ मंगल से मिलता है। अब तक ये मंगल शनि की मूल त्रिकोण राशि में शनि के साथ गोचर कर रहे थे। ये शनि की राशि अच्छी थी, लेकिन मंगल के लिए ये मित्र की राशि नहीं थी। अब मंगल अपने मित्र बृहस्पति की स्वग्रही राशि, यानी जहां पर बृहस्पति पहले से मीन राशि में स्वग्रही होकर चल रहे हैं, हंस योग बनाकर चल रहे हैं, वहां पर अब मंगल अपने मित्र की राशि के अंदर एंट्री करेंगे। अगर आप इसको काल पुरुष के हिसाब से देखें तो बृहस्पति काल पुरुष के लिए भाग्येश हैं और मंगल काल पुरुष के लिए लग्नेश हैं। बारह नंबर यानी मीन राशि, मीन राशि काल पुरुष की द्वादश भाव की राशि है। जब वहाँ मंगल गुरु का योग बने तो अवश्य ही इसको एक विदेश यात्रा या विदेश से जुड़ने का योग भी कहा जाता है। उसको हम अलग-अलग तरीके से देखेंगे कि किस राशि के लिए ये गोचर कैसा रहेगा। जिन लोगों की राशियों के स्वामी मंगल हैं यानी मेष वृश्चिक राशि, जिनके राशि के स्वामी बृहस्पति हैं यानी धनु और मीन, उन पर इनका प्रभाव अन्य राशियों की अपेक्षा ज़्यादा होगा। अगर आपको मंगल से संबंधित दशांतर दशा चल रही है या बृहस्पति से संबंधित दशांतर दशा है तो भी ये गोचर आपको अन्य लोगों के अपेक्षा ज़्यादा प्रभावित करेगा, क्योंकि जिस ग्रह का राशि परिवर्तन होता है हमें उसका दशा, उसका गोचर, उसकी स्थिति कुंडली में देखनी चाहिए। जिन लोगों के पास अपनी कुंडली नहीं होती है तो वह राशि के अनुसार ही इस गोचर को मानते हैं, राशि के अनुसार ही इस गोचर को फॉलो करते हैं, क्योंकि चंद्रमा से गोचर देखने की प्रधानता शास्त्र में सर्वाधिक कही गई है कि गोचर कहाँ से देखें, चंद्रमा से देखने। तो यह वीडियो एक चंद्र राशि के आधार पर आधारित गोचर है। मंगल जो कि एनर्जी और साहस का प्रतीक है, और मंगल बृहस्पति जो है वो धार्मिकता, ज्ञान, हायर एजुकेशन, धर्म, कर्म और लाभ का इंडिकेशन देते हैं। जब ये मंगल और बृहस्पति की युति ब्रह्मांड में बनती है तो अवश्य ही इसका फल बेहतर ही माना जाता है। लेकिन ये किन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा प्रभावित अच्छा है, किन आठ राशियों के लिए ये सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा, और उनको जीवन के किस क्षेत्र में किस प्रकार का लाभ देगा, उसके बारे में हम यहाँ विस्तृत चर्चा करने के लिए हाजिर हुए हैं। तो शुरुआत कर लेते हैं आज के विषय की कि मंगल प्रधान मेष राशि के लिए ये स्थिति कैसी। देखिए, राशि का मालिक राशि से द्वादश में जाए तो शास्त्र इसको ज़्यादा अच्छा नहीं कहा जाता, लेकिन आज के देशकाल पात्र के अनुसार हर एक व्यक्ति विशेष घर से बाहर निकलकर उन्नति करना चाहता है। और कहते हैं राशि का मालिक अपने से द्वादश में जाए कि मेरा मन करता है कि मैं बाहर जाऊं, बाहर जाके लोगों से मिलूं और अपने काम को संपन्न करूं। कुछ समय के लिए यहाँ पर राशि से द्वादश में द्वादश के मालिक बृहस्पति, उच्च के शुक्र एवं मंगल तीनों ग्रह एक प्रबल राजयोग में दिखाई देंगे। यानी अगर शुरुआती दस, सात से दस दिन का समय देखें तो यहाँ शुक्र भी इनको ज्वाइन करेंगे। मंगल और बृहस्पति की यह युति धनदायक है क्योंकि बृहस्पति भाग्य स्थान के मालिक हैं, मंगल यहाँ राशि के मालिक हैं। ये जब द्वादश में चलें तो टूर से, ट्रैवलिंग से, यात्राओं से फ़ायदा देता है। कुछ लोगों का ट्रांसफर्स भी ऐसे समय पे देखा जाता है, यानी जो लोग चाहते हैं जीवन में कि परिवर्तन हो जाए, स्थान परिवर्तन हो जाए, ट्रांसफ़र हो जाए, मेरे जीवन में कुछ बदलाव आ जाए, तो उसके लिए भी ये योग अच्छा ही माना जाता है। यानी मंगल और बृहस्पति भले ही द्वादश में हैं, लेकिन ये युति बेहतर है। जितना ज़्यादा आप अपने आप को दूर से जोड़ेंगे, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से जोड़ेंगे, यात्राएं करेंगे, उनके लिए अच्छा, क्योंकि बृहस्पति नवमेश भी है तो ये कॉम्बिनेशंस धार्मिक यात्रा भी कराता है, दूर स्थान की यात्रा। यानी जितना ज़्यादा आप जन्म स्थली से दूर पहुंचेंगे उतना आपको फ़ायदा मिलेगा। या तो बाहर के व्यक्ति विशेष आपसे जुड़े या आप जाके उनसे जुड़ जाएं तो ये फ़ायदा देता है। हायर एजुकेशन के लिए अच्छा है, स्टडी के लिए बाहर जाने के लिए अच्छा माना जाता है। एजुकेशन को बाहर से जोड़ना, फॉरेन ट्रैवल कराना और विदेश में जाके नौकरी करना, विदेश में जाके काम करना या विदेश में जाके शिक्षा कराने के लिए भी ये कॉम्बिनेशन बेटर है। यानी मंगल की ये स्थिति भले ही राशि से द्वादश में है, लेकिन इसको कहते हैं हमारी एनर्जी का कारक बारहवें घर में गया। थोड़ा सा यहाँ सोचना चाहिए कि हम जिस काम को करने जा रहे हैं, क्या उस काम में हमें एनर्जी लगानी चाहिए, इस काम का हमें क्या लाभ मिलेगा, वहाँ बस इतना सोचना है, बाकी ये पोजीशन आपके फेवर में है। बात करते हैं शुक्र प्रधान राशि वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के मालिक शुक्र 17 मई से लेकर लगभग 25 मई तक अगर देखा जाए तो यह उच्चस्थ अवस्था में रहेंगे एकादश में, यानी लाभ के अवसरों को लगातार देने वाला ग्रह। साथ में बृहस्पति की पोजीशन भी लाभेश होकर लाभ भाव में रहेगी और इस बार मंगल भी यहाँ पहुँचेंगे, यानी लाभ भाव के अंदर तीन ग्रह रहेंगे। दशमेश शनि मजबूत हैं अपनी ही राशि में, लाभ भाव में तीन प्लेनेट, यानी ये वो समय है जो प्रमोशन देता है, ये वो समय है जो तरक्की देता है, धन आगमन को बढ़ाता है, मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम देना, एक या एक से अधिक माध्यमों से पैसे कमाने का योग हम यहाँ से कह सकते हैं। साथ ही साथ मंगल क्योंकि सप्तमेश के साथ द्वादशेश भी है, इच्छाओं का बढ़ना और इच्छाओं की पूर्ति होना भी इसी योग से देखा जाता है। बाहर से जुड़कर पैसा कमाने का योग भी है, ट्रैवलिंग करके पैसा कमाने का योग भी हम इसको यहाँ कह सकते हैं, क्योंकि एकादशेश एकादश में प्रबल है, राशि का मालिक भी यहाँ है। थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज आपको 25 मई के बाद थोड़ा बहुत आ सकते हैं, इसलिए जल्दबाजी में डिसीजन से बचें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रहें। आवक लगातार किसी न किसी साधन से मंगल के द्वारा बनी रहेगी। जीवन साथी के द्वारा सहयोग मिलना या जीवन साथी के द्वारा धन से संबंधित कोई फ़ायदा मिलना भी इसी योग में देखा जाता है, क्योंकि मंगल का संबंध यहाँ पर धन भाव पर दृष्टि यानी पंचम और द्वितीय पर भी दृष्टि हो रही है, यानी मंगल यहाँ अकेले धनदायक ग्रह हैं। मिथुन राशि के लिए मंगल को एक अच्छा ग्रह नहीं माना जाता, क्योंकि ये उसके लिए एक शत्रु ग्रह है। ये छठे घर का मालिक है। छठे का मालिक दशम में अगर जाता है तो कार्य के लिए अधिक मेहनत कराता है, क्योंकि कहते हैं कि छः आठ बारह के मालिक अगर केंद्र त्रिकोणों में पहुंच जाएं तो उस भाव से संबंधित तकलीफ पैदा करते हैं, यानी कर्म के प्रति एफर्ट्स होना। इसमें क्या होगा कि छठे का मालिक अगर दशम में चलेगा तो क्या होगा, काम के अंदर एफर्ट्स डालेगा कि भैया संघर्ष पहले से बढ़ गया, लेकिन दशमेश दशम में है बृहस्पति, वो कहते हैं भैया काम भी मिलेगा, भले ही थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन उसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा। 25 मई तक तो शुक्र भी उच्चस्थ अवस्था में आ रहेंगे, यानी राशि से दशम में मालव्य योग भी रहेगा, राशि से दशम में हंस योग बृहस्पति से चल ही रहा है, और मंगल क्योंकि एकादशेश भी हैं, ये नहीं भूलना चाहिए कि मंगल की दूसरी राशि ग्यारहवीं राशि कहलाती है। इसका मतलब कर्म भाव में जो भी ग्रह चल रहे हैं ये नुकसानदायक नहीं है। मंगल क्या करता है, छठे का मालिक अगर लग, दशम में चले तो शत्रु के द्वारा काम धंधे के अंदर कुछ नुकसान पहुंचाने का योग हम कहते हैं कि आपका शत्रु कहीं ना कहीं ये प्रयास कर रहा है कि इस व्यक्ति के काम ना बने, इस व्यक्ति को तरक्की ना मिले, लेकिन मंगल लाभेश भी है, अंततः सफलता मिलेगी। दशमेश दशम में है, इसलिए काम के अंदर कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। हनुमान जी की आराधना करते रहो, काम आपके चलते रहेंगे, एनर्जी में कमी नहीं रहेगी। लगातार आप अपने सोर्स ऑफ इनकम खुद अपने बेस पे बनाओगे। थोड़ा बहुत ये देखा जाता है कि अगर ऐसे में मंगल से संबंधित दशा अंतर्दशा चलती है तो ये थोड़ी सी रिजल्ट को डिले कर देती है। अदरवाइज मंगल दशम में दिग्बली भी हैं, राज्य सरकार से संबंधित कार्यों में भी लाभ दिलाते हैं। कर्क राशि के लिए मंगल योग कारक होकर भाग्य भवन में भाग्येश बृहस्पति के साथ बेहतरीन राजयोग बनाएंगे। मंगल अगर पंचम का मालिक है तो एजुकेशन से, शिक्षा से, विद्या से, बुद्धि से, योजनाओं से बड़ा लाभ।
हायर एजुकेशन से लाभ, शिक्षा के बाद कमाई का एक योग इसी कॉम्बिनेशन से आता है कि मैं पढ़ लिया हूँ, अब मुझे नौकरी मिलनी चाहिए, मुझे पैसा मिलना चाहिए, मुझे काम करना है, मुझे नौकरी कब अच्छी मिलेगी। तो यही वो समय है कि जब मंगल 45 से 50 दिन में आपका काम शुरू कराएंगे, आपको सोर्स ऑफ इनकम शुरू कराएंगे, आपको पैसा दिलाएंगे, आपको धन लाभ दिलाएंगे। तो शुक्र भी यहाँ एक्सॉल्टेड हैं, 25 मई तक शुक्र उच्च के रहेंगे यहाँ, यानी भूमि भवन के कार्यों में बेहतरी है। शुक्र उसके बाद राशि परिवर्तन करके मेष में पहुंच जाएंगे और मंगल की दृष्टि चौथे भाव पर रहेगी, यानी आने वाले 50 दिन में ऐसा भी हो सकता है कि कोई मकान से संबंधित काम आपका पूरा हो जाए, कोई रिनोवेशन, कोई पोजेशन, कुछ काम करवाना, छिड़वाना, काम की पूर्ति करना, भूमि जमीन जायदाद का क्रय विक्रय भी लाभ देगा। भाग्य भवन में मंगल बृहस्पति हैं तो ये धार्मिक कार्य कराता है, धार्मिक यात्रा कराता है, धर्म के प्रति जातक की इच्छाओं को बढ़ाता है, व्यक्ति ईश्वर की आराधनाओं में लग जाता है। कभी-कभी धार्मिक कार्य कराना, बड़े सामाजिक कार्यों में भी इन्वॉल्वमेंट इसी योग से देखा जाता है। यानी ये मंगल यहाँ आपको सभी प्रकार से लाभ देंगे, चाहे कर्म का लाभ हो, भाग्य का लाभ हो, नई नौकरी, नया काम, नया पैसा, नया व्यापार और कार्य की तरक्की इसी योग से संभव है। कभी-कभी कुछ लोगों को प्रमोशन जब मिलते हैं जब वो नौकरी बदल लेते हैं, तो यहाँ नौकरी में बदलाव के साथ प्रमोशन का योग भी बनता है। सिंह राशि के लिए मंगल योग कारक हैं, लेकिन योग कारक ग्रह बृहस्पति के साथ मिलकर अष्टम में राजयोग बनाते हैं। आठवां घर में अगर राजयोग बने तो अष्टम के राजयोग से क्या होता है? ससुराल पक्ष से मिलने वाला बेहतर लाभ, पत्नी का सहयोग, मांगल्य जीवन का बेहतर होना, अचानक से कोई बड़ी लॉटरी या बड़ा लाभ या बड़ा फायदे का सौदा हो जाना, साथ ही साथ मंगल का अष्टम में आना, बृहस्पति के साथ होना धन के लिए अच्छा है, भाग्य को जगाने वाला है। पैतृक संपत्ति से संबंधित अचानक से आया कोई बड़ा उछाल आपके जीवन में प्रगति देगा। भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी के कार्यों में भी अच्छे पैसे कमाने का योग इसी योग से देखा जाता है कि हमारे कोई फ्लैट हैं, उस फ्लैट के लिए कोई ग्राहक नहीं मिल रहा था, लेकिन अब वो ग्राहक मिलेगा, अब उससे आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि यहाँ बृहस्पति की नौवीं दृष्टि चौथे घर पे है और चौथे घर का मालिक मंगल बृहस्पति के साथ अष्टम में बैठा है। इसको कहते हैं बेटर अपॉर्चुनिटी प्राप्त करने का योग और उससे सफलता। मंगल और बृहस्पति दोनों मिलकर अष्टम से दूसरे घर पे दृष्टि देते हैं, यानी लगातार किसी न किसी साधन से धन कमाने की स्थिति आपके लिए अच्छी नज़र आ रही है। यानी सिंह राशि वालों के लिए ये गोचर काफ़ी बेहतर है।
कन्या राशि के लिए मंगल को अच्छा ग्रह नहीं माना जाता और वाकई मंगल यहाँ मिथुन से ज़्यादा टफ स्थिति में है। मिथुन के लिए तो मंगल छठे और एकादश हो जाते हैं, लेकिन कन्या के लिए मंगल अष्टमेश है। अष्टम भाव का मालिक अगर सप्तम भाव में चलता है तो इसको कहते हैं विवाह में अवरोध। विवाह ना होना, रिश्ते ना होना, रिश्तों का टूटना इसी योग से देखा जाता है। गलत फहमियों का शिकार होना, गलत फहमियों के कारण रिलेशनशिप्स के अंदर प्रॉब्लम आना, किसी बाहरी व्यक्ति विशेष के कारण आपके जीवन में दखलंदाजी का प्रयास इस मंगल से ही बनता है। सप्तमे सप्तम में रहेंगे बृहस्पति, वो इस रिलेशनशिप्स को मैनेज करेंगे, पार्टनरशिप को मैनेज करेंगे, आपकी इन चीज़ों को मैनेज करने का प्रयास करेंगे। लेकिन जब मंगल वहाँ आया है तो वो 45 दिन में कुछ ना कुछ ऐसी हरकत करने का प्रयास करेगा जो आपके जीवन में संबंधों में खटास ला सकता है, संबंधों में तनाव ला सकता है। उसका आपको यहाँ विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि 25 मई के बाद शुक्र का राशि परिवर्तन यहाँ मीन से निकलकर मेष में आएगा, जहाँ मेष में ऑलरेडी राहु बैठे हुए हैं, इसलिए कारक शुक्र भी अष्टम में गए, अष्टमेश चले जाएंगे सप्तम में मंगल। इसलिए खास तौर पर अपने मैरिड लाइफ, वैवाहिक जीवन, अपनी लव लाइफ, अपने जीवन साथी के साथ संबंधों में तनाव का एक योग दिखता है। बाकी बृहस्पति अपनी जगह अच्छे हैं, शनि अपनी जगह अच्छे हैं, यानी योग तो बराबर चल रहा है, उससे किसी भी प्रकार की कोई हानि नहीं है। तो व्यर्थ की उलझन, व्यर्थ की सोच और व्यर्थ की यात्रा, व्यर्थ के खर्च से आपको यहाँ बचना होगा। हनुमान जी की आराधना पूरे महीने आप करें, जो भी हनुमान जी की आराधना, जो भी स्वरूप से आप उनकी पूजा कर सकते हैं वो कीजिए, उनसे आपको अवश्य लाभ मिलेगा। तुला राशि वालों, आपके लिए मंगल द्वितीयेश और सप्तमेश हो जाते हैं, यानी धन देने वाला ग्रह भी यही है, विवाह विवाह चलाने वाला ग्रह भी यही है। अब ये छठे घर में पहुंचा। छठा घर क्या है? रोग ऋण रिपु। दूसरे का मालिक छठे घर में हो तो परिवार के लोगों के द्वारा धन नुकसान का योग बनता है। किसी को पैसा दे दिया, वो पैसा वापस नहीं आया, वो इसी योग से संभव होता है। अब वो मंगल द्वितीय होकर छठे घर में आपने कोई रिस्क ले लिया पैसा कमाने के लिए, आपने किसी चीज़ में ऐसा पैसा लगा दिया कि मैंने यहाँ रिस्क ले लिया है झटके के धन प्राप्त करने के लिए, अब मेरा ये पैसा अटक जाएगा। वो पैसा 45 से 50 दिन के लिए अटक जाएगा, उसके अच्छे फल कब मिलेंगे? जब मंगल मेष राशि में आ जाएंगे। तो वो थोड़ा सा एक चिंता का विषय यहाँ बनता है। सप्तमेश का भी छठे घर में जाना अधिकतर देखा जाता है, पति पत्नी के बीच गलत फहमियों के कारण तनाव बढ़, बढ़ाने का भी योग कहलाता है, क्योंकि सप्तम में राहु चल रहे हैं। यही कॉम्बिनेशन जीवन साथी के स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि तुला राशि के लिए बृहस्पति है तो शत्रु ही, दूसरे, सातवें और छठे घर के मालिक जब यहाँ मिलते हैं तो इसको एक एक्सीडेंटल कॉम्बिनेशन भी कहते हैं। वाहन चलाने में सावधानी रखें, किसी भी प्रकार से चोट लगना, फिसलना, गिरना, सीढ़ियों से फिसलना, बाथरूम में फिसल गए, घर में फिसल गए, उस तरीके से एक योग बनता है ये। तो अपना यहाँ आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि धन के कारक के साथ है ये धनदायक मंगल, तो लगातार कोई ना कोई साधन ऐसे बनेंगे जो धन देंगे। लेकिन कुछ समय के लिए अपने इन्वेस्टमेंट पर ध्यान दें, किसको पैसा देना है किसको नहीं, उसका विशेष ध्यान रखना होगा। वृश्चिक राशि, आपके मंगल बृहस्पति के साथ प्रबल राजयोग में है। पंचम भाव में बना राजयोग, पंचमेश पंचम में शिक्षा विद्या बुद्धि के लिए अच्छा। जब राशि का मालिक भी वहां आ जाए तो ये रोमांस के लिए अच्छा। ऐसे समय में लव रिलेशनशिप्स का मेंटेन होना, जीवन साथी के प्रति आपका सम्मान बढ़ना, जीवन साथी के प्रति आपका प्यार बढ़ना भी देखा जाता है। साथ ही साथ अगर आप विवाह नहीं हुआ है आपका, तो ये लव लाइफ के अंदर कुछ अच्छा करने के लिए है। आपके जिस लाइफ पार्टनर यानी आपके लव पार्टनर का आपको बहुत अच्छा सहयोग मिलेगा। वो आपकी फीलिंग्स को समझेगा, फीलिंग्स समझ के आगे बढ़ने का पूरा प्रयास रहेगा। यही वो समय है जिसमें आप अगर आप अपने रिश्ते को लव से अरेंज मैरिज में यानी मैरिज में चेंज करना चाहते हैं तो कीजिए। ऐसे समय में किए गए प्रयास सफल हो जाते हैं। यानी आपने परिवार के लोगों को बताया, आपसी बातचीत हुई और आपको फ़ायदा हो गया। शिक्षा की शुरुआत करना, संतान की शुरुआत करना, संतान का कंसीव करना या संतान की प्राप्ति भी अच्छा है। हायर एजुकेशन के लिए अच्छा है, शिक्षा में प्राप्ति के लिए अच्छा है। शिक्षा विद्या से धन प्राप्त करना, योजनाओं से धन प्राप्त करने के लिए भी बड़ा अच्छा सहयोग इस मंगल गुरु की वजह से दिखाई दे रहा है। तो कुल मिलाकर वृश्चिक राशि वालों के लिए बेहद खूबसूरत धनयोग बन गया। मीन बात करते हैं धनु राशि के बारे में। धनु राशि बृहस्पति प्रधान राशि, राशि से चौथे घर में मंगल आ गए। कौन है मंगल? पंचमेश का चौथे घर में जाना राजयोग है। ये पंचम है तो किस तरीके से राजयोग देता है? बुद्धि से, प्लानिंग से, योजनाओं से, एजुकेशन से, संतान से सहयोग मिल गया, संतान ने आपको सपोर्ट किया, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बड़ा अच्छा माना जाता है। क्योंकि केंद्र त्रिकोण में बनने वाले राजयोग सदैव व्यक्ति को सपोर्ट करते हैं, सहयोग करते हैं। अगर चतुर्थेश चौथे घर में है तो आपके पारिवारिक स्थिति को मजबूत करता है। साथ में पंचमेश मंगल है तो आपकी बुद्धि, आपकी योजनाएं सही काम करना शुरू कर देती हैं, आपके डिसीजन सही काम करना शुरू कर देते हैं, आपके संतान आपके साथ लग जाती है, उसको आपको सहयोग देना शुरू कर देती है। तो उस लिहाज से भी ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। मंगल और गुरु की ये युति एक राजयोग से कम नहीं और इसमें एक बेहतर परिणाम ही देती है। ऐसे समय में प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना अच्छा माना जाता है। तो अगर आपके पास ऐसी इच्छा है या आपका ऐसा बजट है तो आप कीजिए, आपको लाभ मिलेगा।
मकर राशि शनि प्रधान राशि, शनि के साढ़े साती के दूसरे चरण से गुजर रही है। कुछ समय के लिए शनि ने राहत दी, धन के मालिक होकर धन भाव में पहुंच गए। अब बृहस्पति तृतीय होके तीसरे घर में, साथ में कौन पहुंचे हैं? मंगल। कौन है मंगल? चौथे और एकादश का मालिक। चौथे का मालिक अगर तीसरे घर में जाता है तो घर से दूरी दिखाता है। कुछ समय के लिए परिवार से कुछ संबंधों का विमुख होना, अलग हो जाना, ट्रैवलिंग्स हो गई, कुछ हफ्ते दस दिन के लिए बाहर चले गए, कोई यात्रा कर ली, ऐसा होता है। एकादशेश है लाभ प्राप्ति के लिए यात्रा। ऐसे समय में प्रमोशंस होते हैं लेकिन परिवर्तन के साथ। ऐसे समय में नौकरियां बदलती हैं तभी प्रमोशन मिलता है। यानी ट्रैवलिंग्स के लिए ये कॉम्बिनेशन देखा गया है, क्योंकि आप इसको देखेगा कि योग कारक शुक्र भी 25 मई तक, 17 से 25 मई तक इसी राशि में अच्छी तरीके से भ्रमण करते हुए योग बनाएंगे। बाद में योग कारक केंद्र में यानी कुंडली के आपकी राशि से चौथे घर में आ जाएगा। यानी मकर वालों के लिए राशि से तीसरा घर एक तरीके से प्रफुल्लित हो रहा है। तृतीय तीसरे घर में ऐसा कोई भी काम शुरू करने से लाभ मिलेगा जो टूर, ट्रैवलिंग, यात्रा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से के लिए देखा जाता है। आप अपने आप को मीडिया से जोड़ रहे हैं, आप अपने आप को कम्युनिकेशन से जोड़ रहे हैं, आप ऐसा कुछ सीखना चाह रहे हैं, आप ऐसा कुछ पढ़ना चाह रहे हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब से मिलकर पैसा कमाना चाह रहे हैं, तो सही समय, आप ऐसे समय में स्टार्टिंग कर सकते हो। आपके लिए समय अच्छा है। कुछ पढ़ना, कुछ सीखना इसी योग से अच्छा दिखाई दे रहा है। कुंभ राशि के लिए अभी तक सारे ग्रह सबसे ज़्यादा फेवर में चल रहे हैं। बहुत से कुंभ राशि वालों को इस वक्त मैंने पिछले दो महीने की जितनी भी प्रेडिक्शंस की वो कुंभ राशि वालों के लिए 100% सत्य साबित हुई। किसी को प्रमोशन मिला, किसी को तरक्की मिली, किसी को स्थान परिवर्तन के साथ सफलता मिली, क्योंकि उनकी कुंडली के योग भी ये कह रहे थे। लेकिन यहाँ गोचर की परिभाषा बहुत अच्छी है। आप ये देखिएगा, राशि का मालिक शनि राशि में, दूसरे का मालिक बृहस्पति धन भाव में, कि भैया धन का मालिक धन भाव में, धन का कारक धन भाव में, दशमेश मंगल के साथ यानी कर्म का मालिक भी वहां पहुंच गया। बोलचाल से मिलने वाला पैसा इसी योग से आता है। इसको कहते हैं कम श्रम करके अधिक लाभ प्राप्त करने का योग। कि मैंने इतना श्रम नहीं किया, मैंने इतनी मेहनत नहीं की, लेकिन मेरी योजनाएं बढ़िया हो गई, मेरे बात करने के तरीके से सामने वाला व्यक्ति इंप्रेस हो गया, उसको लाभ देने का एक अच्छा संयोग बन गया कि मंगल और बृहस्पति बहुत अच्छे राजयोग के साथ गुजरेंगे इस दिन। ऐसे में मंगल बृहस्पति से संबंधित दशा अंतर्दशा हो तो ये राजयोग और बड़ा हो सकता है, क्योंकि राशि परिवर्तन मंगल का है और वो बृहस्पति की राशि में है, फुल सपोर्ट में है मंगल और बृहस्पति।
17 मई से लगभग 24-25 मई तक तो शुक्र भी उच्चस्थ अवस्था में चलेंगे, यानी इस दौरान कुछ बड़ा प्राप्त होने का योग आपको बन सकता है, क्योंकि योग कारक शुक्र की स्थिति वहाँ रहने वाली है। यानी पोजीशन कुल मिला के बेहतर है, काम बेहतर है, तरक्की के चांस लगातार हैं, करते रहिएगा काम, सफलता आपके लगातार आपके पास पास ही है। मीन राशि में ही परिवर्तन है। मीन राशि लग्नेश यानी राशि के मालिक बृहस्पति राशि में। अब उसको सहयोग किसने दिया? धन के मालिक मंगल ने। कि जी आपको अगर धन चाहिए, आपको धन की कोई दिक्कत है या परेशानी है या पिछले समय में आपने उसके लिए स्ट्रगल किया है, तो इस बार ये मंगल बृहस्पति के साथ मिलकर आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा। एक बात। दूसरा, ये मंगल भाग्येश भी है, नाइन्थ लॉर्ड राशि के मालिक बृहस्पति के साथ, और बृहस्पति नौवें घर पे दृष्टि दे। इसका मतलब है कोई ईश्वरीय कृपा से आपका काम होगा, कोई धार्मिक यात्रा आपके संपन्न होगी, धार्मिक कार्य आपके संपन्न होंगे, ईश्वर की कृपा आपको मिलेगी। इसको कहते हैं शिक्षा में बड़ी सफलता का योग, हायर एजुकेशन में बड़ी सफलता का योग भी इस मंगल और बृहस्पति के संयोग से है। ये कॉम्बिनेशंस अपने आप में मधुर है, क्योंकि राशि के मालिक राशि में, भाग्य का मालिक राशि में, धन का मालिक राशि में, और भैया जब राशि का मालिक प्रबल होता है तो कितनी भी प्रॉब्लम्स जीवन में आए उनके ऊपर एक तरीके से अपना पूरा प्रभाव छोड़ता है ये कॉम्बिनेशंस के, कोई बात नहीं, प्रॉब्लम आने दो, सबको हल करेगा राशि का मालिक। और जब वो धनियोग राजयोग में हो जाए तो, तो ये और ही अच्छा होता है। यानी ये समय आपके कार्य क्षेत्र में उन्नति के लिए अच्छा है, प्रमोशन दिलाने के लिए अच्छा है, सम्मान बढ़ाएगा, यश कीर्ति बढ़ाएगा, जीवन में तरक्की दिलाएगा यह योग। यानी कुल मिला के मंगल का ये ट्रांजिट सभी बारह राशियों के लिए हमने आपको बताने का प्रयास किया, जिसमें कुछ राशियों के लिए यहाँ चिंता बढ़ी तो कुछ राशियों के लिए तो ये एक बड़े धनयोग राजयोग से कम नहीं हुआ। तो ध्यान रखिएगा अपना कि इन राशियों के लिए प्रॉब्लम है, उनके लिए उपाय भी लगातार बताए गए हैं, करेंगे तो आपको अवश्य लाभ मिल जाएगा। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।